नमस्कार, SBT News में आपका स्वागत है। पेश है 11 नवंबर शुक्रवार दोपहर सवा एक बजे राजस्थान की बारह बड़ी खबरें। सबसे पहले एक नजर डालते हैं आज के हेडलाइंस पर। तीन दिन में तीस हजार नौकरियाँ देंगी 250 टॉप कंपनियाँ। पीएम मोदी बेंगलुरु पहुँचे, चेन्नई मैसूर वंदे भारत ट्रेन को दिखाई हरी झंडी। खाटू श्याम पद यात्रियों के लिए बनेगा पाँच मीटर चौड़ा पदमार्ग। हिमाचल में चुनाव प्रचार खत्म, कल होगी वोटिंग। और देवस्थान विभाग ने की अपील, वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना है फ्री। और अब खबरें विस्तार से। राजस्थान में पहली बार देश की 250 से ज्यादा नामी कंपनियाँ एक छत के नीचे बेरोजगारों को रोजगार देने पहुँच चुकी हैं। इसमें रिलायंस इंडस्ट्रीज से लेकर अडानी ग्रुप, बजाज जैसे दिग्गज ग्रुप्स में दसवीं पास से लेकर सभी तरह के बेरोजगार नौकरी पा सकेंगे। करीब तीन दिन तक चलने वाले जॉब फेयर में तीस हजार से ज्यादा बेरोजगार युवाओं को नौकरी देने का टारगेट रखा गया है। जोधपुर में आज से दो दिन का डीजी फेस्ट जॉब 11 और 12 नवंबर तक चलेगा। इन दो दिन में बीस हजार से ज्यादा बेरोजगारों को नौकरियाँ ऑफर होंगी। इसके बाद अगले सोमवार यानी 14 नवंबर को जयपुर में लगने वाले मेगा जॉब फेयर में भी दस हजार बेरोजगारों को ऑन द स्पॉट नौकरी ऑफर की जाएगी। इस दौरान कंपनियों के अधिकारी इंटरव्यू लेकर सिलेक्टेड कैंडिडेट को ऑफर लेटर भी देंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी शुक्रवार को बेंगलुरु पहुँचे। सबसे पहले उन्होंने बेंगलुरु रेलवे स्टेशन पर मैसूर चेन्नई वंदे भारत ट्रेन को हरी झंडी दिखाई। ये देश की पांचवी और साउथ इंडिया की पहली वंदे भारत ट्रेन है। इसके बाद मोदी बेंगलुरु में केम्पेगौड़ा इंटरनेशनल एयरपोर्ट के टर्मिनल टू का उद्घाटन करेंगे। मीडिया रिपोर्ट्स के मुताबिक ये टर्मिनल लगभग पाँच हजार करोड़ रुपए की लागत से बना है। बेंगलुरु एयरपोर्ट पर राज्यपाल थावरचंद गहलोत और सीएम बसवराज बोम्मई ने प्रधानमंत्री का स्वागत किया। बाबा श्याम के फाल्गुन मेले से पहले मंदिर विस्तार को लेकर सीकर जिला कलेक्टर डॉक्टर अमित यादव ने खाटू श्याम जी में अधिकारियों की मीटिंग ली। बैठक में मंदिर में बढ़ती भीड़ को कंट्रोल करने के लिए बाबा श्याम मंदिर का विस्तार मेले से पहले करवाने के निर्देश दिए। जिला कलेक्टर ने मेला मजिस्ट्रेट कार्यालय में संबंधित विभागीय अधिकारियों के साथ मीटिंग ली। उन्होंने पीडब्ल्यूडी को निर्देश दिए कि श्याम मंदिर कमेटी की ओर से रिंगस से खाटू श्याम जी तक बाईं तरफ पैदल यात्रियों के लिए पाँच मीटर चौड़ा पदमार्ग बनाया जाए। इसमें लाइटिंग की व्यवस्था भी रहेगी। हिमाचल में चुनाव प्रचार थम गया है। अगले 48 घंटे तक हिमाचल को साइलेंट जोन घोषित कर दिया गया है। चुनाव प्रचार के लिए दूसरे प्रदेशों से आए नेताओं ने हिमाचल को छोड़ दिया है। यदि कहीं कोई नेता प्रदेश में पाया जाता है तो उसे चुनाव आचार संहिता का उल्लंघन माना जाएगा। प्रदेश में अड़सठ सीटों पर 12 नवंबर को वोटिंग होगी। 8 दिसंबर को वोटों की गिनती कर उसी दिन परिणाम घोषित कर दिया जाएगा। वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना राज्य सरकार की ओर से बुजुर्गों के लिए निःशुल्क संचालित की जा रही है। इस संबंध में फर्जी फोन कॉल करके धनराशि की मांग करने वालों के प्रति सावधान रहने की अपील देवस्थान विभाग ने की है। देवस्थान विभाग के सहायक आयुक्त गौरव सोनी ने बताया कि राज्य सरकार वरिष्ठ नागरिक तीर्थ यात्रा योजना 2022 के तहत राज्य के बीस हजार यात्रियों को यात्रा करवाएगी। ये यात्रा पूर्णतया निःशुल्क है। इस यात्रा का संपूर्ण व्यय राजस्थान सरकार का देवस्थान विभाग वहन कर रहा है।
दौसा जिले में दो स्कूल ऐसे हैं जिनमें 25 से कम बच्चे अध्ययनरत हैं। इन स्कूलों में करीब 300 शिक्षक कार्यरत हैं। सरकार कम नामांकन वाले स्कूलों को पास के स्कूलों में मर्ज करने की तैयारी में है। इसके लिए सरकार ने जिला स्तर से रिपोर्ट मांगी है, जो भेज दी गई है। सभी जिला मुख्यालयों से मांगी गई रिपोर्ट के आधार पर निदेशालय ने 207 पेज की एक लिस्ट जारी की है। यदि ये स्कूल मर्ज होते हैं तो इन स्कूलों में कार्यरत शिक्षकों को आसपास के स्कूल में लगाया जाएगा। इन स्कूलों में पढ़ने वाले बच्चों को दूसरे स्कूल में पढ़ने के लिए एक से चार किलोमीटर तक की दूरी तय करनी होगी। राजस्थान कर्मचारी चयन बोर्ड की ओर से 12 और 13 नवंबर को वन रक्षक भर्ती परीक्षा होगी, जिसमें उदयपुर जिले में एक लाख इक्कीस हजार नौ सौ चौदह अभ्यर्थी शामिल होंगे। 12 नवंबर को पहली पारी में सुबह 10 से 12 बजे तक सत्ताईस हजार दो सौ उनतालीस अभ्यर्थी परीक्षा देंगे। वहीं दूसरी पारी में दोपहर ढाई से शाम के साढ़े चार बजे तक तैंतीस हजार सात सौ बीस अभ्यर्थी शामिल होंगे। इसी तरह तेरह नवंबर को पहली पारी में तीस हजार चार सौ पैंतीस और दूसरी पारी में तीस हजार पाँच सौ बीस परीक्षार्थी शामिल होंगे। राजस्थान की सबसे छोटी नगरपालिका में शुमार नसीराबाद नगरपालिका के चेयरमैन पद के उपचुनाव में कांग्रेस और भाजपा के बीच हुए रोमांचक मुकाबले व शय व मात के खेल के बीच भाजपा ने बाजी मारते हुए अध्यक्ष पद पर कब्जा कर जीत का परचम लहराया। उपचुनाव के लिए आयोजित मतदान में कुल 20 निर्वाचित पार्षदों में से 18 पार्षदों ने मतदान किया तथा भाजपा के दो पार्षद मतदान के लिए नहीं पहुंचे। निर्वाचन अधिकारी एस टी अंशुल आमेरिया ने मतगणना के बाद भाजपा की अनिता मित्तल को विजयी घोषित किया। एसएससी ने दिल्ली पुलिस परीक्षा 2022 में हेड कांस्टेबल पदों के लिए अंतरिम उत्तर कुंजी जारी कर दी है। उम्मीदवार आधिकारिक वेबसाइट से उत्तर कुंजी डाउनलोड कर सकते हैं। आवेदक उत्तर कुंजी के खिलाफ 12 नवंबर को शाम 5 बजे तक आपत्तियां दर्ज करवा सकते हैं। आवेदकों को प्रति आपत्ति पर सौ रुपये शुल्क देना होगा। उम्मीदवारों के रिस्पांस शीट के साथ साथ टेंटेटिव उत्तर कुंजी लिंक पर उपलब्ध है। दौसा जिले के बांदीकुई शहर के विभिन्न मार्गों पर गड्ढों के बीच से निकल रहे वाहन चालक और राहगीरों के लिए अच्छी खबर है। आने वाले वर्ष में बांदीकुई शहर की सभी मुख्य मार्गों की नवीन सड़कों का निर्माण होगा। शहर में करीब आठ किलोमीटर डामर और सीसी रोड बनेगी। इससे करीब एक लाख की आबादी की राह सुगम होगी। गौरतलब है कि शहर के गूढ़ा रोड व बडियाल रोड पर सड़क पूरी तरह से क्षतिग्रस्त होने से वाहन हिचकोले खाते हुए निकलते हैं। इसे लेकर दो अलग अलग योजनाओं में शहर के सभी मुख्य सड़कों का निर्माण होगा। राज्य व केंद्र सरकार ट्रेनिंग के नाम पर अफसरों को विदेश भेजने पर हर साल भारी राशि खर्च करती है। इस उद्देश्य से कि वे दुनिया में नई तकनीक, नवाचार आदि देखे, सीखे और लौटकर देश प्रदेश को इसका लाभ दें। लेकिन सच तो ये है कि ऐसे प्रशिक्षणों के नाम पर अफसर सिर्फ विदेश भ्रमण का लुत्फ उठा रहे हैं। इन प्रशिक्षणों का जनता को फायदा ना के बराबर मिल रहा है। अब आरएएस पांड्या को सरकारी खर्च पर जर्मनी भेजा है। जोधपुर की खेल सुविधाओं के मामलों में एक नया अध्याय आज से आकार लेना शुरू हो जाएगा। फिजिकल कॉलेज में 60 करोड़ की लागत से आधुनिक स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स का शिलान्यास आज मुख्यमंत्री अशोक गहलोत करेंगे। इसके तहत मल्टीपर्पज इंडोर हॉल, आवासीय खेल विद्यालय, हाई परफॉर्मेंस स्पोर्ट्स ट्रेनिंग व रिहेबिलिटेशन सेंटर और राजस्थान स्टेट स्पोर्ट्स इंस्टीट्यूट के साथ ही आवासीय पैरा खेल अकादमी की स्थापना जैसी खेल परियोजनाएं प्रस्तावित है।
तो फिलहाल इस बुलेटिन में इतना ही, फिर हाजिर होंगे कुछ और बड़ी खबरों के साथ। अगर आप भी अपने आसपास की छोटी बड़ी और महत्वपूर्ण खबरों से अपडेट रहना चाहते हैं तो सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल SBT News को और प्रेस कीजिए बेल आइकन पर।